जय हिंद साथियों, आज जो करने वाले हम लोग आर्मी क्लर्क जीडी टेक्निकल और ट्रेडमैन के लिए आर्मी का जीके क्यूज करने वाले हैं। इससे पहले मैंने सात क्लास करवा दिया है इसका, और सातों क्लास अगर आपने नहीं देखा है तो जाइए आर्मी के आर्मी जीके का प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, उसमें आपको सभी पार्ट मिल जाएंगे। और आर्मी से रिलेटेड और भी मैंने बहुत सारे क्लासेस करवाए हैं, उसको भी आप जाके आप देख सकते हो आप लोग, ठीक है। और आर्मी के लिए, आर्मी क्लर्क के लिए इंग्लिश या फिर मैथ, अगर ट्रेडमैन टेक्निकल या क्लर्क के लिए मैथ का क्लास लेना चाहते हो जो कि पेड कोर्स है, बहुत ही कम फी है, तो आप जाइए लाइव पढ़ा डॉट कॉम, यानी यहाँ आपको जाना है, इस साइट पर जाना है आपको, और यहाँ से आप कोर्स बाय कर सकते हो। ये सारे क्लासेस आपको रिकॉर्ड मिलेंगे, अब रिकॉर्डेड क्लास मिलेंगे आपको, और इसमें जो इतना भी है सारे एक्सप्लेन बढ़िया से मैंने करा है यहाँ पर, बस आप ही लोगों के लिए, आपके आर्मी के एग्जाम के लिए ही बनाया गया है ये चीज़, ठीक है। तो देखिए ज़्यादा मैं बात नहीं करता हूँ अभी आप लोगों को, और क्योंकि मॉर्निंग के टाइम में भी है, और क्लास स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। और आप लोग भी इतना ज़्यादा मेहनत करें कि आप लोगों के लिए मैं, हम, हम लोग जो यहाँ क्लास करवाते हैं, अभी रात के दो बज रहे हैं, दो बजे क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कम से कम ये साढ़े तीन बजे तक मैं उसको अपलोड कर पाऊँगा उसमें, ठीक है। तो आप लोग भी इतनी मेहनत करें, आप लोग बस आप लोगों को बस सक्सेस कर जाओ एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेता हूँ आज के पहले क्वेश्चन से। देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन अभी है, ये क्वेश्चन है, मेघालय में जनजातीय जन जनजाति पाई जाती है, यानी मेघालय में कौन सी जनजाति पाई जाती है? The tribe residing in Meghalaya is, तो पहला ऑप्शन आपके पास है गारो, संथाल, कोल या मुरियन मुरियस। तो चार ऑप्शन में है, तो चार ऑप्शन में से आपका आंसर इसमें से कौन सा है, ठीक है। तो इसका आंसर आ, मैं बता रहा हूँ, इसका आंसर आपके पास है, इसका ऑप्शन नंबर ए है, जो क्या है, गारो है, ठीक है। और इससे पहले मैंने बताया था, लास्ट का 21 क्वेश्चन था पिछले सेवेंथ क्लास में, सेवेंथ क्लास में मैंने बताया था कि 21 का जो आंसर है वो आंसर है इसका ओजन आंसर है, क्या है, ओजन गैस, ठीक है। तो ओजन, तो अगर आपने इस क्वेश्चन का नहीं देखा है तो आप सेवेंथ प्लेलिस्ट पर जाइए आर्मी क्लर्क जीके के प्लेलिस्ट में, और उसमें देखिए मैंने क्वेश्चन क्या करा था आप लोगों से, ठीक है। जो क्लास रेगुलर देख रहे हैं उसमें पता ही होगा मैंने क्वेश्चन करा करा था, बहुत सारे बच्चे ने कमेंट भी करा था, ठीक है। चलो तो इसका आंसर क्या आ जाए, ऑप्शन नंबर ए है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, भारतीय चुनाव आयोग कितने सदस्यों का समूह होता है? भारतीय चुनाव आयोग कितने सदस्यों का समूह होता है? पहला ऑप्शन है चार, दूसरा है एक, तीसरा है तीन, चौथा है दो। तो आपका आंसर इसमें से जो है, देखिए आप लोग जब भी क्लास देख रहे हो तो आंसर जरूर कमेंट करना। इसका आंसर है option number C, option number C है। कितने कितने सदस्यों का समूह होता है? तो तीन सदस्यों का समूह होता है, ठीक है। चलो अगला जो क्वेश्चन है, ग्राउंड स्ट्रोक शब्द किस निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ा है? यानी ग्राउंड स्ट्रोक शब्द का जो यूज़ किया जाता है ये कौन से खेल में किया जाता है? क्या क्रिकेट में किया जाता है, क्या बैडमिंटन में किया जाता है, या टेनिस में, या पोलो में? किस में किया जाता है ग्राउंड स्ट्रोक शब्द का यूज़? तो ये किया जाता है, ये क्या आता है ऑप्शन नंबर सी है इसका, जो कि है टेनिस, यानी कि टेनिस में ग्राउंड स्ट्रोक का यूज़ किया जाता है। तो आप लोगों के लिए यहाँ से एक क्वेश्चन मैंने दे दिया कि आपको कमेंट करने हैं, अभी रिप्लाई करने हैं कि बैडमिंटन से, बैडमिंटन से जुड़े हुए कम से कम आप एक शब्द लिखना आप, ठीक है, एक शब्द, एक शब्द कोई सा भी बैडमिंटन से जुड़ा हुआ आप मुझे कमेंट करना कि सर बैडमिंटन से जुड़ा हुआ ये शब्द हैं। अगर आपको पता है तो कमेंट करो, नहीं पता है तो गूगल सर्च करो या फिर आप कोई बुक का हेल्प लो, ठीक है। और लेकिन कमेंट ज़रूर करना है आपको बैडमिंटन के बारे में, ठीक है। चलो अगला जो क्वेश्चन है, किसी क्षेत्र में सेवा देने के लिए दिया जाने वाला तीसरा सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है? देखिए सबसे पहला तो क्या है, कौन सा है? तो ये है भारत का सबसे सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो होता है वो क्या होता है? तो भारत रत्न होता है। लेकिन यहाँ पूछ रहा है तीसरा सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है, ठीक है, किसी भी क्षेत्र में सेवा देने के लिए। तो पहला ऑप्शन आपके पास है पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री या भारत रत्न। तो कौन सा इसका होता है? तो इसका आंसर आप लोग क्या दोगे? इसका आंसर दोगे पद्म भूषण, पद्म भूषण, ठीक है, यानी कि पद्म भूषण ये पुरस्कार है, ठीक है, यह तीसरा। अगला क्वेश्चन जो है ये है अरुणाचल प्रदेश कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश कहाँ स्थित है? क्या भारत के दक्षिण पूर्व, पूर्व दिशा में या एरिया में, या फिर पूर्वोत्तर में, या पश्चिम में, या उत्तर में? तो कहाँ ये है? यानी अरुणाचल प्रदेश जो है ये भारत के पूर्वोत्तर भाग में है। कहाँ है? भारत के पूर्वोत्तर भाग में है, ठीक है। चलो आगे आता हूँ। अगला जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है तिरुचिरापल्ली किस नदी पर स्थित है? ठीक है, तिरुचिरापल्ली किस नदी पर स्थित है? तो आपका जो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है कावेरी, ताप्ती, कृष्णा या गंगा। देखो यहाँ पर राइटिंग में कुछ मिस्टेक हो गया तो इसको आप इग्नोर करके चले, ठीक है। यानी कि देखो तो चार ऑप्शन में से कौन सा है आपका? पहला तो मैंने बता दिया कावेरी, ताप्ती, कृष्णा या फिर गंगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जो कि क्या है, तिरुचिरापल्ली है। तिरुचिरापल्ली किस नदी पर स्थित है? तो ये है कावेरी नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर है। तो जिन बच्चों ने अभी ऑप्शन नंबर ए करा है उनका आंसर पूरी तरह से सही है। देखो जब भी आप क्लास करते रहते हो तो क्लास को एक बार आप ज़रूर शेयर कर देना अपने दोस्तों को भी, भाइयों को जो, जो, जो भी तैयारी करते हैं उनके साथ भी आप क्लास लाइव देखो आप, ठीक है। और ये क्लास का टाइम जो होता है मॉर्निंग के छः बजे होता है, एक क्लास होता है बारह बजे आपका जीके के लिए, और एक क्लास मैंने आज करवाया था पाँच बजे। अगर मुझे पाँच बजे का टाइम मुझे ठीक नहीं लग रहा है, अगर आप मुझे बोलोगे तो मैं पाँच बजे का टाइम थोड़ा चेंज कर दूंगा, और आप लोगों को जिस टाइम में कंफर्टेबल हो तो आप मुझे एक बार बता देना मुझे, ठीक है।
चलो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सुमेलित करो। देखो ऐसे क्वेश्चन आपको देखने के लिए बहुत ही कम मिलेंगे, रेयर मिलेंगे, लेकिन अब इस तरह का आप क्वेश्चन यहाँ कर पाते हो तो इस क्वेश्चन से आपको चार क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। चार क्वेश्चन ही कम से कम मैं बोल रहा हूँ, घुमा फिरा के इसमें और भी क्वेश्चन बन जाएंगे, लेकिन ये चार क्वेश्चन इसमें बन जाएंगे। देखो पहला है खेल, दूसरा है प्रथम वर्ष, यानी कि इस खेल यानी एशियाई खेल प्रथम वर्ष यानी कब पह-, सबसे पहली बार कब खेला गया था, तो ये आपको ऑप्शन से आपको मैच करने हैं इसमें, इसमें यहाँ पर कौन कौन सा किसका होगा, उसके बाद आपको ऑप्शन चूज करने हैं आपको। देखिए सबसे पहले इस क्वेश्चन का करने का तरीका क्या होता है, अगर आपको अगर पहला का पता नहीं है, दूसरा देखो, दूसरा पता नहीं है, तीसरा देखो, तीसरा पता नहीं है तो चौथा देखो, यानी सबसे पहले जो बन जाए जिस पर कॉन्फिडेंस हो पहले वहीं से स्टार्ट कर लेना आप। जैसे मान लो मुझे लग रहा है क्या जो फीफा विश्व कप, फीफा विश्व कप कब, अ, कब हुआ था, स्टार्ट हुआ था, तो फीफा कब स्टार्ट जो हुआ था ये हुआ था, अ, अ, ये हुआ था आपका 1930 में ही हुआ था, ठीक है, 1930 मुझे या, याद आ गया, 1930 में ही है। ऐसा मैं सोचूंगा, एग्जाम में सोचूंगा, क्योंकि मुझे दो का तो मुझे पता है नहीं, तो मुझे करने के लिए तो कुछ ना कुछ चाहिए। जैसे मेरा, मेरा मिला कि अगर मेरा मेरा यहाँ कंफर्म मेरा आंसर है कि फीफा विश्व कप 1930 में ही लॉन्च किया गया था, बनाया गया था, अब सबसे पहली बार खेला गया था, ठीक है। यानी कि अब मैं देखूंगा क्या सी का तीन कौन की, की किस किस में है, देखो सी का तीन इस इसमें है, इसमें नहीं है, सी का तीन इसमें भी नहीं है, यानी कि आपका आंसर यहाँ से आपका ये हो सकता है ऑप्शन नंबर ए, या फिर आपका आंसर यहाँ से भी हो सकता है, क्योंकि इनमें से कोई नहीं दिया है। अगर ये सारे मैच एक भी मैच नहीं करेगा तो आपका आंसर ये हो जाएगा। अगर आपको एग्जाम में अगर ऐसे इनमें से कोई नहीं दे, अगर ऐसे कुछ दे आपको, जैसे मैं यहाँ देता हूँ सी का मैं कर देता यहाँ पर, अ, चार कर देता मैं यहाँ पर सी का मैं यहाँ पर चार कर देता इस डी वाला में, तो आपका तो ये तो कंफर्म था कि आपका सी का यानी कि फीफा विश्व कप का आंसर आपका 1930 होने वाला है, तो एक ऑप्शन नंबर एक ही इसी में था, इसलिए आपका आंसर क्या आगे मैं चेक ही नहीं करता यहाँ पर एशियन एशिया खेल कब किया गया था नहीं किया गया था मुझे पता नहीं था, डायरेक्टली इसका आंसर एक कर देते और आपका आंसर भी पूरी तरह से सही हो जाता, ठीक है। तो वैसे ही इसमें यहाँ पर नॉलेज टेस्ट करने हैं आप लोगों को सीखना है आपको, तो कोई बात नहीं, इस तरह क्वेश्चन है तो याद कर, अगर पता नहीं है तो याद करना है, ठीक है। चलो मैं देखो एशियाई खेल, एशियाई खेल का प्रथम वर्ष कौन सा है, ये है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इक्यावन, यानी कि एशियाई खेल सबसे पहले कब खेला गया था, तो ये खेला गया था 1951 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ओलंपिक खेल, ओलंपिक खेल यानी ओलंपिक गे, गेम कब सबसे पहले खेला गया था, तो ओलंपिक जो खेला गया था ये खेला गया था 1896 में किया गया था। कब किया था, 1896 में किया था। अगला क्वेश्चन है फीफा विश्व कप, फीफा किस मैंने, मैंने बता दिया 1930 में गया था। एक क्वेश्चन बच जाते हैं आपका, जो विश्व कप क्रिकेट सबसे पहली बार कब खेला गया था, तो ये कब खेला गया था, 1975 में खेला गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आपका डी हो जाएगा। यानी कि आप तो समझ गए कि एशियाई के एक का हो जाएगा दो, देखो एक का दो इसमें दिया गया है क्योंकि मैंने जान लिया था मेरा आंसर ये होने वो, चलो छोड़ दो इसको, यानी कि देखो ए का क्या हो जाएगा दो, बी का क्या मैंने बताया था, बी का बताया था मैंने एक, तो बी का देखो एक मैच कर गया। अगर सी का देखो फीफा विश्व कप कब मनाया गया था, 1930 में, यानी कि सी का तीन, सी का तीन और चार का तो यहाँ डी का तो चार हो ही जाएगा, यानी ये आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए पूरी तरह से सही है। देखो कभी कभी मैं कोई कोई क्वेश्चन में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्लियर हो सके आप, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आता हूँ। अगला जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश न्यायाधीश का कार्यकाल कितने समय का होता है। हम तो जानते हैं राष्ट्रीय में कितना दिनों का होता है और अंतर्राष्ट्रीय में लेकिन कितना दिनों का होता है ये। तो अंतर्राष्ट्रीय में पता करना है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि international court of justice, international court of justice जो है उसमें जो होता है न्यायाधीश उसके कार्यकाल कितने समय का होता है। पहला ऑप्शन आपके पास है पाँच वर्ष। देखो यहाँ पर राइटिंग में कुछ मिस्टेक है तो ऐसा घबराना नहीं, क्योंकि इसमें क्या है, इसमें टेक्निकल इशू ये है, ये लिखा था सही लेकिन आपको ऐसे दिख रहे हैं आपको, ठीक है। दूसरा ऑप्शन में क्या है, छः वर्ष, नौ वर्ष और दस वर्ष। तो आपका आंसर इसमें से क्या हो जाएगा, तो देखो क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल जो होता है वो कितने वर्षों का होता है, तो नौ वर्षों का होता है। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर सी कराया है उनका आंसर पूरी तरह से सही है। आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, ट्राई का पूर्ण रूप क्या है। ट्राई का पूर्ण रूप क्या है, what is the full form of TRAI, T R A I. देखिए ट्राई जो है ये टेलीकॉम सेक्टर से, जैसे टेलीकॉम मतलब क्या, जो जैसे एयरटेल से वोडाफोन जो आइडिया जो होता है ना उसके बारे में बात कर रहा हूँ, उस सेक्टर के ये क्या होते हैं, अथॉरिटी है ये, ठीक है, सबसे सीनियर अथॉरिटी ये है ट्राई। तो पूछ रहा है ट्राई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो पहला ऑप्शन है television regulatory authority of India, ठीक है, दूसरा है telecom regulatory authority of India, तीसरा है telecom regional regional authority of India या transport rail authority of India. तो मैंने क्या बताया था, टेलीकॉम से जुड़ा हुआ है ये। तो देखो टेलीकॉम से एक ये जुड़ा हुआ है, एक ये जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ है, तो आपका ये होगा नहीं, इसमें आपका tele telecom regulatory authority of India, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर पूरी तरह सही है। अगर पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो इसका नोट जरूर बनाना। आप देखो नोट बनाने के लिए कर सकते हो कि क्लास के टाइम में क्या करो, सबसे पहले तो स्क्रीनशॉट इसका लेते रहो, जैसे ही क्लास खत्म होता है उसके बाद इसको आप नोट कर लेना आप, ठीक है। इसमें क्या होगा, आपका टाइम का सेविंग हो जाएगा और दोबारा देखने से आपका, लिखने से आपका बढ़िया से याद भी हो जाएगा। चलो अगला है, बेथुआधार बेथुआदहारी वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बेथुआदहारी वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? पहला ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, बिहार, असम या इनमें से कोई नहीं। देखिए तो इसका आंसर आप लोग फटाफट फटाफट दीजिए, ठीक है। देखिए जो भी क्लास देख रहे हो आप कोशिश करें कि सभी का आंसर आप लोग ज़रूर दें और एक शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है, एक शेयर ज़रूर कर देना अपने ग्रुप में।
ठीक है, चलो देखो तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि बेतुआ दहारी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है, तो ये है वेस्ट बंगाल में। ठीक है, चलो अगला है सोडियम का रासायनिक संकेत क्या है। सोडियम का रासायनिक संकेत क्या है, पहला ऑप्शन है एन ए, फिर दिया है पी बी, फिर दिया है एस बी, फिर दिया है के। देखो मैंने इस सब चीज़ का मैंने पहले बता, मैंने बता दिया था कि एन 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 ओ क्या हो, क्या, क्या कहते हैं, पी बी को क्या कहते हैं, एस बी को क्या कहते हैं। ठीक है, यानी देखो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सोडियम का रासायनिक संकेत क्या होता है, तो ये होता है एन ए होता है। क्या होता है, एन ए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर पूरी तरह से सही है। चलो अगला है पेंसिल में क्या पाया जाता है। पेंसिल में क्या पाया जाता है, what is found in pencil. पहला ऑप्शन है क्रोमियम, निकिल, निकेल इसे बोलते हैं, निकिल नहीं निकेल बोलते हैं, क्या बोलते हैं, निकेल, पारा या ग्रेफाइट। तो पेंसिल में क्या पाया जाता है, पेंसिल में क्या पाया जाता है, पेंसिल में पाया जाता है ग्रेफाइट पाया जाता है। क्या पाया जाता है, तो ग्रेफाइट पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित को सुमेलित करो, यानी कि फिर मैच करने हैं आपको। फिर आपके लिए थोड़ा सा हार्ड लेवल आ गया। हार्ड लेवल कुछ नहीं होता है, अगर पता होता है तो आपको बहुत वही ईजी चीज़ लगता है, अगर नहीं पता है तो वही हार्ड लगता है। ठीक है, तो हार्ड कुछ भी नहीं है यहाँ पर। ठीक है, तो आप लोग इसका आंसर करें, इसमें कुछ चार क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाएंगे। जैसे पहला जो है क्या है, चांदी के यौगिक उसका उपयोग, चांदी के यौगिक उनका उपयोग। देखो सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर क्लोराइड क्या होगा, देखो मैं इसका पहले डायरेक्टली इसका आंसर पर ही लेके चलता हूँ और आंसर ही इसका बनाता हूँ पहले। देखो तो सिल्वर क्लोराइड क्या होता है, फोटोग्राफी में नहीं होता है, फोटोग्राफी फोटोग्रा फोटोक्रोमेटिक कांच में होता है। इसका क्या होता है, फोटो फोटोक्रोमेटिक कांच में इसका यूज होता है सिल्वर क्लोराइड का, यानी कि एक का हो जाएगा दो हो जाएगा। जैसे मुझे मैच कर रहा है ना, मैं मैच करते करते आगे बढ़ रहा हूँ। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, सिल्वर ब्रोमाइड क्या होता है, देखो अभी मैंने क्या होता है सिल्वर क्लोराइड की बात कर रहा था, अब सिल्वर ब्रोमाइड है तो क्या होता है, देखो सिल्वर ब्रोमाइड का यूज़ क्या होता है, तो ये होता है फोटोग्राफी में होता है। कहाँ होता है सिल्वर ब्रोमाइड का, फोटोग्राफी में होता है। ठीक है, अब आगे, आगे देखो कि silver iodide, silver iodide, silver iodide के निशान लगा लगाने वाली स्याही में या फिर कृत्रिम वर्षा कराने में किसमें हेल्प करता है ये, तो ये करता है सिल्वर आयोडाइड जो है ये कहता है कृत्रिम वर्षा कराने में हेल्प करता है, यानी कि सी का हो जाएगा चार और सिल्वर नाइट्रेट एक ही बच जाता है जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है, यानी कि आपका तीसरे पॉइंट में दिया गया है। ठीक है, यानी कि सिल्वर नाइट्रेट का यूज़ क्या होता है, ये होता है निशान लगाने वाली स्याही बनाने में होता है। ठीक है, चलो तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक का हो, जा, हो गया दो, बी का हो गया एक, ए का दो, देखो ये, ये तो लेंगे नहीं हम लोग, ए का चार दिया लेंगे नहीं हम लोग, आपका आंसर ये ये हो जाएगा। तो देखो ए का दो है, बी का वन है, ठीक है, और सी का हो गया चार, चलो ठीक है, आपका आंसर पूरी तरह से इसमें सही है। चलो आगे है, अगला जो क्वेश्चन है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? देखो पहला ऑप्शन है सोलह कैरेट, बाईस कैरेट, तेईस कैरेट या फिर चौबीस कैरेट। तो हम लोग जो मानते हैं, जो मानता है सबसे जो शुद्ध सा सोना होता है वो कितना होता है? चौबीस कैरेट का सोना होता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आता हूँ। अगला जो क्वेश्चन कह रहा है, आरबीसी में कौन सा पिगमेंट यानी वर्णक पाया जाता है? आरबीसी में कौन सा पिगमेंट पाया जाता है? पहला ऑप्शन आपके पास है क्रोमोप्लास्ट, हीमोग्लोबिन, क्लोरीन या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा? आरबीसी में क्या पाया जाता है? तो आरबीसी में क्या पाया जाता है, कौन सा पिगमेंट? तो ये पाया जाता है हीमोग्लोबिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर बी करा है उनका आंसर पूरी तरह से सही है और उनको मिलता है इसमें हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और आप इस क्लास को कहाँ से देख रहे हो, कौन से स्टेट से देख रहे हो, तो आप मुझे सिटी या फिर मुझे आप स्टेट मुझे बता सकते हो, ठीक है। चलो अब बाद में क्लास लेना है तो इस पर भी आ सकते हो, ठीक है। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन भी ज्वाइन ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो आप, ठीक है। चलो अग, अ, अगला क्वेश्चन है, सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? Which is the universal recipient blood group. तो देखो पहला ऑप्शन आपके पास है ए बी, ए बी और ओ। तो आपका आंसर इसमें मैं, मैं दे रहा हूँ, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो क्या है ए बी है, यानी सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा होता है? तो ए यानी कि ए बी होता है। अब मुझे ये कमेंट करके आप ये बताना कि सर्वदाता रक्त समूह कौन सा होता है, सर्वदाता रक्त समूह कौन सा होता है। देखिए मैं अब मैं आ, क्या करता हूँ, आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मैं बोलता हूँ उसे कमेंट करो, कम से कम तीन चार कमेंट करने हैं, अलग अलग कमेंट करने हैं आप लोगों को जो मैं पूछ रहा हूँ। करते रहो, नहीं पता है तो गूगल सर्च करो, लेकिन बनाओ और मुझे आप आंसर ज़रूर करना, ठीक है। यानी सर्वग्राही रक्तदाता कौन सा होता है तो आप मुझे कमेंट करके बताना, और के सर्वग्राही कौन सा होता है तो ए भी होता है। चलो अगला क्वेश्चन है, अधिकतर पर्सनल कंप्यूटर में कौन सा स्टैंडर्ड मॉनिटर या डिस्प्ले इंटरफेस प्रयोग किया जाता है? यानी कि बात क्या कर रहा हूँ, जब हम देख रहे हैं ना, क्लियर देख रहे हैं अपने इमेज को अभी यहाँ पर डिस्प्ले पर, कंप्यूटर डिस्प्ले पर, उसमें क्या जनरली यूज़ होता है। पहला ऑप्शन है वीजीए, एनआईसी, रैम या फिर राउटर। तो क्या होता है, तो इसका आंसर मैं बता रहा हूँ, जब भी स्क्रीन में डिस्प्ले के बारे में बात किया जा रहा है तो वहाँ पर किसका होगा, तो यहाँ हो जाएगा वीजीए की हो जाएगा, ठीक है, वीजीए। अब देखो इसका मैं बता रहा हूँ, वीजीए कभी कभी फुल फॉर्म पूछ लेगा, बताएंगे कि वीजीए का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका क्या होता है, वीडियो ग्राफिक ग्राफिक एरे, ठीक है, आपका आंसर ये है, इसमें आंसर भी ये है और इसका फुल फॉर्म ये है एनआईसी। एनआईसी क्या होता है? नेशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर होता है। क्या होता है? नेशनल इंफॉर्मेटिक, इंफॉर्मेटिक और इंटर, इंटरनेशनल सेंटर यहाँ कह देता हूँ, ठीक है ना, सेंटर। आगे रैम, रैम क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। चलो अगला है राउटर, तो इसका आंसर मैंने बता दिया कि ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है निम्न में से कौन दोनों हार्डवेयरों और सॉफ्टवेयर या फिर दोनों के मिश्रण में लागू किया जाता जा, जा सकता है। निम्न में से कौन सा दोनों हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर या फिर दोनों का मिश्रण में लागू किया जा सकता है? तो पहला ऑप्शन है फायरवॉल, दूसरा है एंटीवायरस, तीसरा है फर्मवेयर, चौथा है option number A C A C, यानी कि देखो ए और सी कह रहा है घर आ, ये, लेकिन इसका आंसर आपका क्या है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर है, जो कि फायरवॉल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे करता हूँ, अगला क्वेश्चन है, हम लोग बस लास्ट क्वेश्चन की ओर पहुँच रहे हैं, ठीक है। कंप्यूटर की घड़ी की गति का मापक क्या है? कंप्यूटर की घड़ी की गति का मापक क्या है? पहला ऑप्शन है मेगाबाइट, गीगा मेगाबाइट और गीगाबाइट, नैनो सेकेंड और नैनो और पिको सेकेंड। तीसरा में क्या कर रहा है? बिट, बिट्स और मेगाबाइट। और चौथा में क्या कर रहा है? मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज, ठीक है। यानी कि कंप्यूटर की घड़ी की गति का मापक कौन सा होता है? कंप्यूटर की घड़ी का मापक कौन सा होता है? तो ये होता है ऑप्शन नंबर बी हो जाता है, क्या क्या है? तो ये है नैनो नैनो सेकेंड का, क्या है? तो ये नैनो सेकेंड का आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है? पूछ रहा है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है। ये क्या होता है? यूटिलिटी होता है, एप्लीकेशन अलग होता है और ऑपरेटिंग सिस्टम अलग होता है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में से कौन सा है? देखिए पहला ऑप्शन है स्प्रेडशीट, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? एक्सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्सेल कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या है? एक एप्लीकेशन ही है। डेस्कटॉप पब्लिकेशन पब्लिशिंग, तो ये भी क्या है? एक सॉफ्टवेयर ही है। यूनिक्स की बात कर रहा हूँ, यूनिक्स क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। और चौथा में क्या है? वर्ड प्रोसेसिंग, ये एप्लीकेशन है। तो आपको पूछ रहा है क्या एप्लीकेशन कौन सा नहीं है? देखो तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर करोगे क्या हो जाएगा? यूनिक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यूनिक्स हो जाएगा। इस तरह से मैंने अभी 20 का क्वेश्चन कंप्लीट करे हैं। तो आप मुझे कमेंट करके ये बताओ कि 20 में से आपने कितना करा है, और साथ मुझे अपना नेम और नेम तो पता ही चल जाता है, यानी कि सिटी नेम आपको बताना है कि कौन से स्टेट से आप देख रहे हो। तो आज के लिए बस इतना ही रहने दीजिए, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए सभी से एक बार जय हिंद।